Hey guys and welcome back to your channel Exam Republic. आपका अपने चैनल Exam Republic पे एक बार फिर से स्वागत है। तो दोस्तों आज हम देखने वाले हैं Prelims Aces series में Special Edition Part 4, जिसमें कि हम जानेंगे हरियाणा से रिलेटेड करंट अफेयर जो कि हम कवर कर रहे हैं जनवरी 2021 से जून 2022 तक। तो दोस्तों यदि आप नए हैं हमारे चैनल पे तो मैं आपको यही कहूंगा वीडियो को अंत तक देखिएगा, तभी डिसाइड कीजिएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना है, वो एक एक्चुअल रिवॉर्ड भी होता है हमारी मेहनत का, नहीं तो कोई बात नहीं। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं हम आज का ये वीडियो। तो दोस्तों पहले देख लेते हैं कौन कौन से टॉपिक्स हम कवर ऑलरेडी कर चुके हैं इस सीरीज के अंदर, करंट अफेयर स्पेशली। तो पहले तीन part sports in Haryana, places in news and people in news, ये हम कवर कर चुके हैं पहले वीडियो में, तो वो आप देख सकते हैं, उसका लिंक आपको मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। आज हम कौन कौन से टॉपिक्स करने वाले हैं ये देख लेते हैं। अवार्ड्स देखेंगे जो हरियाणा के लोगों को मिले हैं या हरियाणा को मिला है। Portals of Haryana, very important portals पूछ लेते हैं जनरली, पोर्टल्स के नाम पूछ लेते हैं वो किस लिए बनाए गए हैं, तो ये देखेंगे हम हरियाणा के कौन कौन से नए पोर्टल्स आए हैं। और फिर हम देखेंगे polity of Haryana, polity and administration से रिलेटेड हम देखेंगे, यानी हरियाणा की राजनीति के बारे में जानेंगे। अगले वीडियो में जो कि आखिरी पार्ट होगा इस सीरीज का, उसमें हम देखेंगे schemes of Haryana, indices and ranking, miscellaneous news and one liners. तो ये चार अगले पार्ट में कवर करने वाले हैं। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं। पहले देखेंगे पुरस्कार यानी कि अवार्ड्स ऑफ हरियाणा, ठीक है। तो पहले सबसे इंपॉर्टेंट तो अवार्ड यही है पद्म अवार्ड्स, जो कि जनवरी में हमेशा हम रिपब्लिक डे पे अनाउंस करते हैं। तो इसमें से हम जो मैं ओवरऑल इनका एक समरी है वो ऑलरेडी दे चुका हूँ Prelims Aces series में, जिसमें कि हम जनरल जो करंट अफेयर्स हैं ऑल ओवर इंडिया के या इंटरनेशनल वो कवर करते हैं, तो उसको रिपीट नहीं करेंगे, सिर्फ हरियाणा से जो इंपॉर्टेंट है वही हम कवर करने वाले हैं। तो पद्मश्री विनर्स हरियाणा के देख लेते हैं, क्योंकि पांच पद्मश्री अवार्ड दिए गए हैं हरियाणा के लोगों को, तो ये आप देख सकते हैं। तो दो स्पोर्ट्स के लिए दिए गए हैं, नीरज चोपड़ा और सुमित एंटिल, दोनों ही जैवलिन से रिलेटेड है, ओलंपिक्स में मेडल लाए थे दोनों ही, तो ये इन दोनों को दिया गया है। ओम प्रकाश गांधी जी, इनको सोशल वर्क के लिए यानी सामाजिक कार्य के लिए दिया गया है। मोतीलाल मदान साइंस और इंजीनियरिंग के लिए दिया गया है। और आखिरी में राघवेंद्र तनवर, इनको दिया गया है लिटरेचर एंड एजुकेशन। तो इनकी फील्ड याद कर लेना, पांचों के नाम याद कर लेना, आसान है, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, सिर्फ पांच ही लोग हैं, तो ये पूछे जा सकते हैं, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैंने इनको सबसे पहले भी रखा है वीडियो के अंदर, ठीक है। तो अब देख लेते हैं अगला अवार्ड्स जो कि हरियाणा के लोगों को मिला है, ठीक है। तो ये भी रिपब्लिक डे पे अनाउंस किए जाते हैं। तो नारी शक्ति पुरस्कार के बारे में जान लेते हैं, 2021 और 22 का अनाउंस किया गया था। तो नारी शक्ति पुरस्कार for extraordinary work towards women empowerment ये दिया गया है हरियाणा की गुरुग्राम में जो है ये पूजा शर्मा, ये इनको दिया गया है। और इनको किस लिए दिया गया है, क्योंकि ये सोशल वर्क से रिलेटेड है, ये वुमेन एम्पावरमेंट से रिलेटेड है। इन्होंने एक एसएचजी यानी कि सेल्फ हेल्प ग्रुप बनाया है जिसका नाम है क्षितिज और यिंग एंग एस्ट कंपनी। ये दोनों ही जो है ये वर्क करती हैं टुवर्ड्स वुमेन एम्पावरमेंट, तो इसीलिए इनको दिया गया है नारी शक्ति पुरस्कार 2021 वाला जो है वो इन्हें मिला है। तो नाम याद रखना पूजा शर्मा। अब देख लेते हैं नेशनल चाइल्ड अवार्ड्स, ये भी रिपब्लिक डे पे दिए जाते हैं 2021-22। तो हरियाणा के दो बच्चों को अवार्ड मिला है इस साल, तो वो दोनों बच्चों के नाम देख लेते हैं किन किन को मिला है। तानिश सेठी, इनको इनोवेशन कैटेगरी में मिला है, सबसे ज़्यादा जो अवार्ड्स हैं इनोवेशन कैटेगरी में दिए गए हैं इस साल, तो तानिश सेठी को मिला है हरियाणा से। और आकर्ष कौशल, इनको दिया गया है सोशल सर्विस के लिए। तो नाम याद रखने आपको, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। प्रेसिडेंट पुलिस मेडल्स, तो ये देख लेते हैं, चौदह जो ऑफिसर्स हैं हरियाणा के, इनको दिए गए हैं पुलिस मेडल्स, ठीक है। तो इसमें से जो सबसे इंपॉर्टेंट होते हैं वो प्रेसिडेंट पुलिस मेडल्स हैं, तो वो दो लोगों को दिए गए हैं, टोटल चौदह हैं जिनको पुलिस मेडल मिले हैं और उनमें से दो जो हैं उनको प्रेसिडेंट पुलिस मेडल दिए गए हैं। तो दो कौन कौन से हैं वो इंपॉर्टेंट है, फोटो में आप देख रहे हैं, IGP of Karnal Mamta Singh and CID Panchkula के सुपरिटेंडेंट हैं सुरेंद्र वत्स, इनको दिया गया है प्रेसिडेंट्स मेडल। तो ये दो नाम ही आपको इसमें से याद रखने हैं। कोविड नाइनटीन कमिटमेंट अवार्ड, तो ये फोटो से आपने देख ही लिया होगा किसको मिला है। तो ये सीएम मनोहर लाल खट्टर जी को दिया गया और ये कौन सी ऑर्गेनाइजेशन अवार्ड करती है, एशिया वन मैगजीन ये देती है। किस लिए? क्योंकि कोविड नाइनटीन के प्रति जो जो स्टेप्स लिए हैं, जो जो कमिटमेंट है किसी स्टेट की या बंदे की, उसको दर्शाने के लिए, उसको फेलिसिटेट करने के लिए अवार्ड दिया गया है और ये दिया गया चीफ मिनिस्टर ऑफ हरियाणा मनोहर लाल खट्टर जी को। तो ये याद रखना। एग्री एंटरप्रेन्योर कृषक अवार्ड, ठीक है, तो ये हरियाणा स्टेट को दिया गया है एग्री एंटरप्रेन्योर कृषांक अवार्ड, यानी कृषि उद्यमी कृषक पुरस्कार 2021, ठीक है। तो ये हरियाणा को दिया गया है for best state in the category of best initiative in risk management and brand development, जोखिम प्रबंधन और ब्रांड विकास में सबसे सर्वश्रेष्ठ स्टेट के लिए दिया गया है। अब क्यों दिया गया इन्हें? ये हरित स्टोर्स जो आप देख रहे हैं ना पिक्चर में, ये इन्होंने शुरू करे थे अराउंड 2000 ये हरित स्टोर्स बनाएंगे हरियाणा के अंदर। ये रूरल जो इकोनॉमी में जो प्रोड्यूस होता है, गाँवों में प्रोड्यूस होता है, उनको बेचने के लिए, उनको अर्बन एरियाज तक, रिहायशी एरिया तक पहुंचाने के लिए, वहाँ की इकोनॉमी को सपोर्ट करने के लिए स्टोर्स बनाए गए हैं। इनका नाम हर हित स्टोर रखा गया है। तो इसीलिए ब्रांड डेवलपमेंट वाली कैटेगरी में इनको दिया गया है एग्री एंटरप्रेन्योर कृषक अवार्ड 2021। तो हरित स्टोर आप याद रख लेना कि ये ब्रांड है हरियाणा के स्टोर्स जो है जहाँ पे कि रूरल प्रोड्यूस बेचा जाता है, ठीक है। अब देख लेते हैं, जैसे कि मैंने कहा था कुछ स्पोर्ट्स के अवार्ड भी देखेंगे हम। तो स्पोर्ट्स का जो पूरा सेक्शन हम कवर कर चुके हैं पिछले वीडियो में, पर आज जो हम देखेंगे सिर्फ स्पोर्ट्स के अवार्ड्स किन किन को मिले हैं हरियाणा के लोगों को, तो ये देख लेते हैं। तो सबसे पहले एसेस स्पोर्ट्स स्टार अवार्ड्स। तो स्पोर्ट्स स्टार एक मैगजीन है, तो वो अवार्ड्स डिक्लेयर करती है, तो उन्होंने किस किस को दिया ये इंपॉर्टेंट देख लेते हैं हरियाणा के, ठीक है।
तो best state for promotion of sport ये दिया गया है हरियाणा को, ठीक है। तो best state of promotion of sport यानी कि खेलों के बढ़ावा देने के लिए सर्वश्रेष्ठ राज्य हरियाणा बना है, ठीक है। तो इन्होंने उड़ीसा को पीछे छोड़ दिया, उड़ीसा बहुत स्ट्रॉन्ग कंटेंडर था, उनको पीछे छोड़ के ये अवार्ड जीता है। अगला है best sports star of the year. जो sports star of the year है यानी कि जो मेन एथलीट है जिसने प्रभावित किया है सबसे ज़्यादा, जो कि आप एक तरह से कह सकते हैं best hero of the year कह सकते हैं आप इसको, तो ये है नीरज चोपड़ा जी, ये इनको दिया गया है। बेस्ट पैरा एथलीट ये भी मैंने आपको बताया था, सुमित एंटिल, इनको दिया गया, ये भी जैवलिन से संबंधित है। Best player in individual sports, ठीक है, तो दो कैटेगरी हैं, एकल खिलाड़ी और एक टीम स्पोर्ट है, ठीक है। तो एकल वाले में दिया गया रवि दहिया को, रवि कुमार दहिया पिक्चर में देख रहे हैं, इन्होंने सिल्वर मेडल जीता था ओलंपिक्स में। और बेस्ट टीम का अवार्ड दिया गया है मेंस इंडियन हॉकी टीम को। तो ये पांच अवार्ड हैं जो कि आपको याद रखने हैं, स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, आसान है वैसे तो, जो ओलंपिक विजेता है जनरली उन्हीं को दिए गए हैं, चारों वही हैं ये, ठीक है। अगला एशियन ऑर्डर अवार्ड, ठीक है, तो ये एशियन ऑर्डर अवार्ड किसको दिया गया है ये भी आप पिक्चर में देख के पहचान गए होंगे। एशियन ऑर्डर अवार्ड दिया गया है हरियाणा की ही है दीपा मलिक, ये एक पैरा एथलीट है, इन्होंने जो रियो ओलंपिक हुए थे 2016 में शॉर्ट पुट के अंदर याद रखना सिल्वर मेडल जीता था। तो शॉर्ट पुट इंपॉर्टेंट हो जाता है। एक बार ये क्वेश्चन आया था यूपीपीसीएस में पूछा था कि ये दीपा मलिक किस खेल से संबंधित है, तो उसमें डिस्कस थ्रो भी दे रखा था। हालांकि ये डिस्कस थ्रो खेलती हैं, लेकिन इनको जो अवार्ड मिला था ना वो शॉर्ट पुट में जीता था, इन्होंने मेडल जो जीता था शॉर्ट पुट में जीता था, तो ये याद रखना। और ये भैंसवाल सोनीपत से बिलोंग करती हैं। Sushma Swaraj award for women, तो ये हरियाणा के जो रिसेंटली अभी जो बजट आया था उसके अंदर डिक्लेयर किया गया कि एक Sushma Swaraj award for women start करने जा रही है हरियाणा गवर्नमेंट। आप जानते ही हैं सुषमा स्वराज जी जो थी वो मिनिस्टर ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स रही थी, वो जो है अम्बाला से बिलोंग करती हैं हरियाणा के, तो इसीलिए इनके नाम पे ये अवार्ड शुरू किया गया जो कि वुमेन को दिया जाएगा, जो कि अपने अपने क्षेत्र में बहुत ही ज़्यादा इम्पैक्टफुल लाइफ जी है या फिर बहुत ज़्यादा उन्होंने अफेक्ट किया इंटरनेशनल या नेशनल स्फेयर में, तो इनको दिया जाएगा। और इसका प्राइस मनी याद रख लेना कि पाँच लाख रुपए इसका प्राइस मनी होगा, ठीक है। तो ये थे बेसिकली जो इंपॉर्टेंट अवार्ड्स आपको याद रखने हैं। अब हम देखेंगे पोर्टल्स ऑफ हरियाणा, ये भी काफ़ी सारे हैं, तो ये एक बारी ध्यान से देखना, बहुत आसान है वैसे तो, नाम से ही पता चल जाता है किस लिए पोर्टल है। फिर भी जो थोड़े बहुत हैं जिनमें नहीं पता चलता है वो उनकी फुल फॉर्म याद रख लेना और किस लिए पोर्टल है ये याद रख लेना, ठीक है। तो पहला की देख लेते हैं आस, जैसे कि नाम से नहीं पता चल रहा है इसमें, तो इसको आपको याद रखना है, ठीक है। तो आस की फुल फॉर्म क्या है, ऑटो अपील सॉफ्टवेयर सिस्टम। तो ये शुरू किया गया रिसेंटली, और इसके थ्रू क्या होगा कि जो सर्विसेज जो आपको गवर्नमेंट देती है, वेरियस डिपार्टमेंट जो आप सिटीजन सर्विस आपको प्रोवाइड करते हैं, उनके खिलाफ आपको पहले तो बताया जाएगा कि कितने टाइम में आपको वो सर्विस पूरी हो जानी चाहिए। अगर वो नहीं दी जाती है गवर्नमेंट द्वारा वो सर्विस, तो उसके खिलाफ आप इस पोर्टल के थ्रू आवेदन दे सकते हैं, कंप्लेंट कर सकते हैं उस अधिकारी के खिलाफ। तो आस जो है वो एक तरह से आप देख ऐसे याद रख सकते हैं कि सिटीजन्स के लिए आस है कि उनकी कंप्लेंट का रीएड्रेसल होगा। तो आस पोर्टल है, ये याद रखिएगा। फिर है नगर दर्शन पोर्टल। तो नगर दर्शन पोर्टल से क्या है कि ये अप्रैल 2022 में लॉन्च किया गया और इसके अंदर क्या है कि जो अर्बन बॉडीज हैं, अर्बन लोकल बॉडीज, जो कि म्यूनिसिपैलिटीज हो गई, म्यूनिसिपल काउंसिल्स हो गए, जो शहरों की जो लोएस्ट टीयर की जो हमारी लोकल बॉडीज हैं, उनका जो सारा डेटा है वो एक डिजिटल प्लेटफॉर्म पे करेगी हरियाणा सरकार, अवेलेबल कराएगी, जिससे कि क्या होगा, सिटीजन्स अपनी कंप्लेंट्स और सजेशन दे सकते हैं कि हमारे एरिया में ये ये प्रोजेक्ट की कमी है, ये लगाना चाहिए, या किसी कंप्लेंट को भी इसके अंदर लॉन्च कर सकते हैं। तो ये एक तरह से पंचायती राज का आप कह सकते हैं एक वो है पोर्टल, और ये बेसिकली डील करेगा म्यूनिसिपैलिटीज़ या अर्बन लोकल बॉडीज से। तो इसके अंदर आपको याद रखना है नगर दर्शन पोर्टल, नाम से पता चल रहा है नगर, तो नगर मतलब सिटी, तो उसी से आपको याद रखना है लोकल बॉडीज के लिए है, अर्बन एरियाज के लिए। मेरी फसल मेरा ब्यौरा पोर्टल बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो ये 2022 में लॉन्च किया गया अप्रैल में। ये इसके अंदर कुछ फैसिलिटीज़ ज़्यादा ऐड किया आई थिंक इसके अंदर, ये पहले से है। तो इसके अंदर क्या है कि जो किसान है वो प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के अंदर अगर उसको कोई दिक्कत आ रही है, उसके मुआवजे में दिक्कत आ रही है, उसको जो पैसा मिला है उसमें दिक्कत आ रही है, या उसको अपना ब्यौरा सबमिट करना है कि भाई मेरा इतना नुकसान हो गया, मेरा इतना एरिया था, तो वो खुद से इस पोर्टल के थ्रू कर सकता है, जिससे कि जल्दी उसे पैसा मिल सके। इसके अंदर उनके लिए कंप्लेंट्स का भी एक ऑप्शन रहेगा। तो मेरा फसल मेरा ब्यौरा पोर्टल, ये आपको याद रखना है, ये प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना से रिलेटेड है। हर खेत स्वस्थ खेत mobile app, very very important. अब स्वस्थ खेत है तो मतलब हेल्दी हेल्दी जो है वो फील्ड है, तो हेल्दी फील्ड के लिए आपको क्या चाहिए, उसका सॉइल सही होना चाहिए। तो बेसिकली ये एक सॉइल सैंपल कलेक्शन ऐप है कि जो आपका अधिकारी आएगा, जो असिस्टेंट आएगा साइंटिफिक, वो आपकी सॉइल कलेक्ट करेगा फील्ड से, उसको चेक करने के लिए लैब भेजेगा, फिर आपको पता चलेगा कि आपके उसमें क्या क्या केमिकल्स हैं और किस किस चीज़ की डेफिशिएंसी है आपके सॉइल में, जो आपको फर्टिलाइजर में डालने हैं सॉइल में। तो उसकी ईज़ के लिए ये ऐप बनाई गई है, हर खेत स्वस्थ खेत ऐप। तो सैंपल लिया जाएगा, सारी डिटेल्स वो इस मोबाइल के थ्रू साइंटिस्ट आपके उसमें डाल देगा आपकी फील्ड के बारे में, और आप ऑनलाइन ही चेक कर सकते हैं कि आपका रिजल्ट क्या रहा सॉइल का और आपको क्या-क्या उसमें फर्टिलाइजर्स डालना है। तो ये बहुत ही ज़्यादा ईज ऑफ फार्मर्स के लिए है ये, कि किसानों को आसानी से पता चल जाए और ज़्यादा दिक्कत ना हो उन्हें सॉइल फर्टिलिटी के बारे में जानने के लिए, ठीक है।
अगला देख लेते हैं उत्तम बीज पोर्टल। तो उत्तम बीज ये नाम से पता चल रहा है। अब मैं जैसे कहा क्वालिटी सीड, यानी क्वालिटी सीड्स प्रोवाइड करने के लिए फार्मर को ये एक पोर्टल बनाया गया है, जिसके थ्रू किसान को पता चल जाएगा कि वो सीड सर्टिफाइड है कि नहीं है जो आप ले रहे हैं, या फिर उसे सर्टिफाइड सीड कहाँ से मिल सकती है, कौन सी कंपनी उसे दे सकती है। तो इसमें बेसिकली किसान भी रजिस्टर करेंगे और जो कंपनी सीड प्रोवाइड करती है हरियाणा में वो भी इसमें रजिस्टर करेंगे और अपनी सीड्स की क्वालिटी सर्टिफिकेशन के बाद यहाँ पे अपनी डिटेल्स प्रोवाइड करेंगे, जिससे कि किसानों को आसानी से क्वालिटी सीड्स मिल सके और उनकी जो फसल है वो अच्छी हो सके और उनकी इनकम बढ़ सके। ठीक है, तो उत्तम बीज है, नाम से पता चल रहा है, ज़्यादा डिफिकल्टी नहीं होनी चाहिए। स्वस्थ हरियाणा ऐप, तो ये एक ऐप थी जो शुरू गई की गई थी, जो कि लोगों के लिए थी कि वो सिविल हॉस्पिटल में जाके लाइनें लग, लगाते हैं, फिर रजिस्ट्रेशन कराते हैं, फिर डॉक्टर का जब नंबर आते हैं तब जाते हैं। तो इसलिए इन्होंने ये ऐप शुरू किया है। हरियाणा के किसी भी सिविल हॉस्पिटल का अगर आपको नंबर लेना है या रजिस्टर करना है तो आप ऑनलाइन इस ऐप के थ्रू कर सकते हैं और अपना नंबर ले सकते हैं और किसी भी हरियाणा के सिविल हॉस्पिटल में अपना इलाज करा सकते हैं, लाइनों में से लगने से बचने के लिए बेसिकली। तो स्वस्थ हरियाणा ऐप है, इसका नाम याद रख लेना। और इसको बनाया किसने है? Haryana state health resource centre, जिसका कि लोगो आप नीचे देख रहे हैं, इन्होंने ये ऐप बनाई है। तो ये गूगल प्ले स्टोर से लिया है मैंने, तो वहाँ पे ये ऐप अवेलेबल है। ठीक है, अगला है साथ पोर्टल। तो ये एक तरह से free online doctor service provide करने के लिए हरियाणा के लिए, जो कि लोग रूरल एरियाज में रह रहे हैं उनको online free doctor service specially during Covid जो टाइम्स थे उसके दौरान ये पोर्टल शुरू किया गया था, वहाँ से ऑनलाइन एडवाइस लिए जा सकते हैं। ठीक है, अगली आप देखते हैं vehicle movement tracking system app, very important, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अब इसमें ये आपसे पूछ, नाम से आप थोड़ा कंफ्यूज हो जाएंगे, व्हीकल मूवमेंट ट्रैकिंग, तो वाहन चाल ट्रैकिंग का एक सिस्टम बनाया गया है। अब कौन से वाहन, अब ये पब्लिक के, जनरल पब्लिक के लिए है, कमर्शियल व्हीकल के लिए है, किसके लिए, बसों के लिए है, किसके लिए है? तो ये बेसिकली दोस्तों हैं जो वो व्हीकल जो कि माइनिंग से रिलेटेड सामान ले जा रहे हैं, सैंड या फिर किसी और माइनिंग मटेरियल ले जा रहे हैं, मिट्टी माफिया जैसे हमने सुना होगा, तो ये सब उनको प्रिवेंट करने के लिए ये ऐप शुरू की गई है, vehicle movement tracking app. Very important, पूछ सकते हैं कि कौन से तरीके के व्हीकल के लिए है ये, ठीक है। तो ये माइनिंग इंडस्ट्री के लिए बेसिकली। और इससे रिलेटेड एक न्यूज़ बता देता हूँ, एक डेढ़ साल पहले एक पोर्टल भी शुरू किया था इलीगल माइनिंग को प्रिवेंट करने के लिए हरियाणा सरकार ने, उसका नाम था ई रावना पोर्टल। तो ई रावना पोर्टल पूछ सकते हैं किससे रिलेटेड है, इलीगल माइनिंग से। अब हम देख लेंगे आज का आखिरी टॉपिक, जिसमें कि हम चार छोटे छोटे टॉपिक कवर करने वाले हैं। पॉलिटी ऑफ हरियाणा, हरियाणा की राजनीति से रिलेटेड जो जो इंपॉर्टेंट आपको पता होना चाहिए करंट अफेयर्स में से, ठीक है। तो शुरू करते हैं। तो पहला देखते हैं Haryana aero defence and defence production policy. तो एरो डिफेंस के लिए एक पॉलिसी और डिफेंस प्रोडक्शन को बूस्ट करने के लिए स्टेट में 2022 में एक पॉलिसी लाई गई है और इसको मई दो बाईस में अप्रूव कर दिया गया था। और इसका एम क्या है? तो अब एम क्या है इस पॉलिसी का? डिफेंस प्रोडक्शन को बूस्ट करना, एरो डिफेंस को बूस्ट करना। तो इसके अंदर इन्होंने स्पेसिफिक टारगेट दिए हैं। तो इसमें पूछ सकते हैं आपसे क्वेश्चन में कि कितने रुपए की या कितने यूएसडी की आपको इसमें टारगेट रखा गया है। तो इसमें रखा गया है एक बिलियन डॉलर की इन्वेस्टमेंट को अट्रैक्ट करेंगे ये लोग ओवर द नेक्स्ट फाइव ईयर. पांच वर्षों में एक बिलियन अमेरिकी डॉलर से अधिक का निवेश को आकर्षित करने के लिए ये पॉलिसी बनाई गई है। और इसमें हरियाणा जो सरकार है वो ह्यूमन कैपिटल डेवलपमेंट में भी फोकस करेगी, यानी कि मानव पूंजी विकास में भी बढ़ावा देगी इस क्षेत्र में, डिफेंस के क्षेत्र में, ठीक है। तो इसके लिए कुछ करिकुलम डेवलप करा जाएगा, रिसर्च एंड इनोवेशन में इन्वेस्ट करेंगे, ऐसी एक यूनिवर्सिटी सेटअप की जाएगी जो कि डिफेंस से रिलेटेड ही कोर्सेज ऑफर करेगी, ठीक है, और फ्लाइंग स्कूल्स भी सेटअप किए जाएंगे। तो ये है हरियाणा एरो डिफेंस पॉलिसी, जिसको कि आपको देखना है, बहुत ही ब्रीफ में देखना है, ज़्यादा नहीं, आपको बस एम पता होना चाहिए क्या है और टारगेट क्या है इसके अंदर। वचन पूर्ति मिशन, तो अब ये पूछ सकते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है कि किससे रिलेटेड है। तो दोस्तों वचन पूर्ति जो है वो है जो कश्मीरी पंडित्स हैं, उन्होंने बहादुरगढ़ जिले में जो उन्नीस सौ इक्यानवे बानवे में जो ज़मीन खरीदी थी उसको जो है उनके लैंड राइट्स अभी तक नहीं एक तरह से पूरी तरह पेपर्स मिल पाए हैं कश्मीरी पंडित्स को। तो उनको लैंड राइट्स प्रोवाइड करने के लिए, भूमि का अधिकार प्रोवाइड करने के लिए वचन पूर्ति मिशन की घोषणा की गई है। ये अप्रैल 2022 की न्यूज़ है, वेरी इंपॉर्टेंट, पूछ सकते हैं किससे रिलेटेड है वचन पूर्ति। Haryana damages to property act, Haryana संपत्ति को नुकसान अधिनियम, ठीक है। तो ये तो आपको नाम से पता चल रहा होगा। तो ये क्या है कि अगर कोई भी व्यक्ति किसी दंगे या के दौरान कुछ पब्लिक या प्राइवेट प्रॉपर्टी को नुकसान पहुंचाता है तो ये एक्ट के अनुसार वो हरियाणा गवर्नमेंट उसको बंदे से जिसने ये हानि पहुंचाई है उससे ये रिकवर करने का पूरा पूरा अधिकार रखती है उन प्रदर्शनकारियों से, ठीक है। तो ऐसा ही एक लॉ यूपी में भी है, यूपी में तो बहुत सारे उन्होंने रिकवर भी किए हैं। तो ये सिमिलर लाइंस पे हरियाणा ने भी एक एक्ट बना दिया कि अगर दंगा मचाओगे और अगर प्रॉपर्टी को हार्म पहुंचाओगे तो हम आपसे पैसे रिकवर करने वाले हैं। लास्ट न्यूज देख लेते हैं, Haryana prevention of unlawful conversion bill, Haryana गैर कानूनी धर्मांतरण रोकथाम विधेयक 2022। तो इसका नाम से पता चल रहा है, तो 2 मार्च 2022 में ये बनाया गया है एक्ट और इसको पास किया गया है। इसके अंदर क्या है कि फोर्स और अनड्यू इन्फ्लुएंस या कोई लालच दे के आप किसी का धर्मांतरण नहीं करा सकते, धर्म चेंज नहीं करा सकते हैं। अगर कोई ऐसा करता है तो उसको पनिशेबल ऑफेंस माना जाएगा, आपको पेनल्टी भी लगेगी और जेल भी हो सकती है। तो ये एक लॉ नया प्रवास किया गया है और हरियाणा इंडिया की फोर्थ स्टेट बन गया है जिसके अंदर ऐसा लॉ है जो कि इलीगल कन्वर्जन्स को प्रिवेंट करता है। और इससे पहले एमपी, यूपी और हिमाचल प्रदेश ने ऐसे लॉ इनैक्ट ऑलरेडी करें, तो हरियाणा बन गया है फोर्थ स्टेट जिन्होंने ऐसा लॉ इनैक्ट किया है।
तो दोस्तों ये था आज का वीडियो, हमने तीन टॉपिक देखे, आपने यहाँ तक वीडियो देखा ही है, आपको पसंद आया होगा डेफिनेटली। तो अब चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन को हिट कर लो, जिससे कि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन भी मिले आपको और हमारा प्रोत्साहन भी हो, हमारी मोटिवेशन भी हो, और वही एक्चुअल रिवॉर्ड भी होता है, जैसे मैं आपको बार बार कहता हूँ हमारा इतनी मेहनत करने का। दोस्तों हम मिलेंगे अगले वीडियो में, जिसमें कि हम पार्ट फाइव में देखेंगे जो बचे हुए टॉपिक्स हैं Haryana Current Affairs के, सारे के सारे कवर करूंगे। वो आप मिस मत करना वीडियो, क्योंकि उसमें मैं वन लाइनर्स भी डिस्कस करने वाला हूँ, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वो आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से, क्योंकि वो वन लाइन में आपसे क्वेश्चन डायरेक्टली पूछे जाएंगे उसमें से। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and happy learning.